हेलो फ्रेंड्स, BSc की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BSc.1st year जूलॉजी का थर्ड सेमेस्टर है सेल बायोलॉजी एंड जेनेटिक्स। और इस सेमेस्टर से हमारा पिछला लेक्चर एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर था और हम इस समय सेल बायोलॉजी के टॉपिक्स कवर कर रहे हैं। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Golgi Complex के बारे में और इस सेमेस्टर से और भी कुछ इंपॉर्टेंट वीडियोस जैसे कि प्लाज्मा membrane, जो कि आपके एग्जामिनेशन पेपर में BSc.1st year में हर साल एक लॉन्ग क्वेश्चन पूछा जाता है प्लाज्मा membrane से रिलेटेड, तो आप उस टॉपिक को भी देख सकते हैं। और सेल से रिलेटेड टॉपिक, सेल क्या होता है, सेल की थ्योरी, सेल की स्ट्रक्चर, सेल्स का function, eukaryotic and prokaryotic cell में डिफरेंशिएशन, तो ये टॉपिक मैं अलग से कवर कर चुका हूँ। आप चैनल के अंदर जाएंगे, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगा, करेक्ट। तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Golgi Complex के बारे में, जिसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। प्लांट में इसको हम dictyosome बोलते हैं, इसको हम लाइपोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जानते हैं। डाल्टन जो कि जिन्होंने इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को दिया था, उनके नाम पर इसको हम डाल्टन कॉम्प्लेक्स के नाम से भी जानते हैं। और यहाँ पर जो कैमिलो गोल्जी साइंटिस्ट, उन्होंने इसकी मॉर्फोलॉजी को एक्सप्लेन किया था, इन्होंने जो है डिस्कवर किया था न, जो उल्लू या फिर कैट की नर्व सेल्स के अंदर, तो उन्हीं के नाम पर इसको बोला गया Golgi Complex, करेक्ट। तो इस, जिसके लिए इन्हें एटीन, नाइनटीन जीरो सिक्स में नोबेल प्राइज से भी अवार्ड किया गया था। तो इस वीडियो के अंदर हम Golgi Complex की स्ट्रक्चर को स्टडी करेंगे, इसकी स्ट्रक्चर क्या है, इसका फंक्शन क्या है, इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर देखेंगे। जैसे हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में एक डिटेल में हमने वहां पर इंट्रोडक्शन किया था, उसका वहां पर थ्योरी, थ्योरी भी नोट किया था और लास्ट में हमने इसके फंक्शन को भी देखा था। जस्ट इसी तरह से हम एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बाद यहाँ पर Golgi Complex के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए दोस्तों, ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब आप हेडिंग डालेंगे इंट्रोडक्शन ऑफ Golgi Complex. तो वीडियो के इस क्लिप में सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे जो Golgi Complex होता है, या इसको हम गोल्जी बॉडीज या golgi apparatus के नाम से भी जानते हैं। तो इसके जितना भी बेसिक इन्फॉर्मेशन होता है या बेसिक नॉलेज होता है, जिसके बेस पर हम आगे की काफ़ी सारे जो इसके पॉइंट है या इसकी फिजियोलॉजी है उसको समझ सकते हैं, या इसके अंदर जो होने वाली केमिकल रिएक्शंस है उसको हम समझ सकते हैं। तो उसे समझने के लिए हमें कि हमें इसके जितने भी स्ट्रक्चर होता है, Golgi Complex का स्ट्रक्चर क्या है और उन स्ट्रक्चर में प्रत्येक जो कंपोनेंट है उसका फंक्शन क्या है और ये कहाँ पर प्रेजेंट होता है, इसको डिस्कवर किसने किया था, तो काफ़ी सारी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वीडियो के इस क्लिप में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि Golgi Complex के कितने नाम हैं। जैसे इसको हम Golgi Complex भी बोल देते हैं, गोल्जी बॉडीज़ भी बोल देते हैं, golgi apparatus भी बोलते हैं। इसको हम सेल की ट्रैफिक पुलिस के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि ये क्या करता है, जैसे ये proteins जो होते हैं या lipids जो होते हैं उनको सही स्थान पर पहुंचाता है, ठीक है। इसका काम इसी तरीके से स्टेशन की तरह काम करता है, ट्रैफिक पुलिस की तरह, ठीक है। इसको कहाँ पर किसको कैसे पहुंचाना है, कैसे किस ऑर्गन्स पर टारगेट करके, ठीक है। मतलब कि अब ऐसा नहीं है कि जैसे यहाँ पर protein का फॉर्मेशन हुआ, protein का सिंथेसिस हुआ, तो ये किसी भी ये जाकर के प्लाज्मा membrane या किसी भी ऑर्गन्स में जाकर शिफ्ट हो जाएगा, ऐसा नहीं है, ये टारगेटेड होता है, ठीक है। अगर प्लाज्मा membrane से रिलेटेड है तो वो जाकर प्लाज्मा membrane में ही एम्बेडेड होगा, ठीक है। तो एक तरीके से ये क्या करता है, ट्रैफिक पुलिस की तरह वर्क करता है, ठीक है। और ये जो है इसको हम Golgi bodies, Golgi apparatus, Golgi complex के नाम से भी जानते हैं। अगर ये प्लांट के अंदर प्रेजेंट है, plant cell के अंदर प्रेजेंट है, तो हम इसको डिक्टियोसोम के नाम से भी जानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसको नोट, नोट करेंगे। इसको हम डाल्टन कॉम्प्लेक्स के नाम से भी जानते हैं। रीज़न ये है कि इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को देने वाले जो साइंटिस्ट हैं वो डाल्टन हैं। और इसको हम जो है कैमिलो गोल्जी ने इसकी मॉर्फोलॉजी को दिया था, 1898 में इसको डिस्कवर किया था, इसका, इसको जो है इसकी मॉर्फोलॉजी को एक्सप्लेन किया था, जिसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज़ से अवार्ड किया गया था। 1906 में इनको नोबेल प्राइज़ से अवार्ड किया गया था। तो इसको हम Golgi Complex के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। और इसको हम लाइपोकॉन्ड्रिया के नाम से भी जानते हैं। तो कई सारे नाम हैं और सभी नाम को आपको लिख लेना है। तो अगर आप इसकी ये जो आप डायग्राम्स देख रहे हैं, ये तीनों डायग्राम्स आपको काफ़ी कुछ समझा देंगे। ये डायग्राम्स आपको ये समझाएगा कि कैसे मतलब सेल के अंदर इसकी पोजीशंस क्या है और इसका फंक्शन क्या है, तो इससे आप कंप्लीटली समझ जाएंगे। दूसरा आप इस देखेंगे ये इसके जो है ये जो आपको पोलैरिटी को समझाता है, ठीक है। इसमें दो पोल्स बनते हैं, सिस ट्रांस पोल्स बनते हैं, तो उसकी पोलैरिटी को ये इसकी कंप्लीट स्ट्रक्चर को समझा देगा। तो ये तीनों डायग्राम सफिशियंट है आपको समझाने के लिए, करेक्ट। इसका फंक्शन क्या है, केमिकल कंपोजिशन क्या है, मेन फंक्शन क्या है, स्ट्रक्चर क्या है। तो सबसे पहले अब हम देखते हैं सेल के अंदर ऑब्जर्व करने वाले जो साइंटिस्ट हैं उनका नाम है सबसे जॉर्ज, जिन्होंने सबसे पहले सेल के अंदर इसको ऑब्जर्व किया। उसके बाद मॉर्फोलॉजी गिवन करने वाले मैंने आपको बताया कैमिलो गोल्जी, जिन्होंने नाइन, 1898 में इसको एक्सप्लेन किया और जिसके लिए उन्हें 1906 में नोबेल प्राइज से अवार्ड किया गया था। इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को देने वाले जो साइंटिस्ट हैं वो डाल्टन हैं, ठीक है। कैमिलो गोल्जी ने इसको कहाँ पर डिस्कवर किया था? कैट्स, कैट और आउल, उल्लू जो है, उल्लू जो होता है उसकी नर्व सेल्स के अंदर इसको ऑब्जर्व किया था, करेक्ट। इसको हम also called lipochondria, dictyosome in plant cell, अगर ये plant cell के अंदर प्रेजेंट है तो उसको हम डिक्टियोसोम के नाम से भी जानते हैं। अभी हम देखेंगे इसका नंबर, ये कित-, मतलब plant cell में इसकी नंबर क्या है या हम जो एनिमल सेल में इसका नंबर क्या है, इसमें जो स्ट्रक्चर cisternae होता है वो कित, कित, कैसे वेरी करता है अलग, मतलब क्योंकि इसका जो नंबर है वो अलग-अलग सेल में अलग-अलग तरीके से वेरी करता है। इसका जो शेप है या साइज है वो सब अलग-अलग, और इसकी जो संख्या होती है वो अलग-अलग सेल में फंक्शन के बेस पर, स्ट्रक्चर के बेस पर ये सब वेरी करता रहता है, ठीक है। तो ये कहाँ पर पाए जाते हैं? Basically found in eukaryotic cell. ये जो है यूकैरियोटिक जो कंप्लीट डेवलप सेल होती है उनके अंदर पाया जाता है। मेरा पिछला लेक्चर अगर आपने दे-, देख लिया है तो आप इस लेक्चर को काफ़ी अच्छे से समझ पाएंगे। पिछला लेक्चर मेरा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर था, जिसको मैंने काफ़ी अच्छे से समझाया था कि कैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की स्ट्रक्चर क्या है, फंक्शन क्या है, सब कुछ मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, ठीक है। अगर वो लेक्चर आप देख कर आए हैं तो आप बिल्कुल अच्छे तरीके से इसको और भी अच्छे तरीके से समझ पाएंगे, ठीक है। ये जो है काफ़ी सिमिलरिटी शो करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को जनरली हम दो भागों में बांट देते हैं, टू पार्ट्स में डिवाइड करके स्टडी करते हैं। ऐसा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का वो पार्ट जिसमें राइबोसोम प्रेजेंट होता है उसको हम बोलते हैं रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जहां से protein का संश्लेषण होता है या सिंथेसिस होता है। दूसरा पार्ट होता है इसका स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जहां से, जहां पर राइबोसोम एब्सेंट होते हैं और यहां से लिपिड का सिंथेसिस होता है। तो ये जो गोल्जी का जो cisternae होता है, इसकी स्ट्रक्चर हम देखेंगे अभी, तो ये भी एक तरीके से उसी पार्ट्स में वैस, इसमें भी वैक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, vesicles प्रेजेंट होते हैं और cisternae प्रेजेंट होता है। थोड़ा बहुत डिफ्रेंसिएशन है, लेकिन इसका जो स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है उससे काफ़ी इसकी जो cisternae है और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की जो ट्यूबुल्स होता है उससे काफ़ी सिमिलरिटी शो करता है। ठीक है, अभी एक और सिस्टम है G E R L system. G E G represent करता है वहाँ पर Golgi Complex को, ठीक है, और ई आर रिप्रेजेंट करता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम को और एल रिप्रेजेंट करता है लाइसोसोम को। ये सिस्टम मैं आपको लाइसोसोम के लेक्चर के बाद आपको समझाऊंगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के दृष्टिकोण से भी। तो यहाँ पर ये कहाँ पर पाया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया eukaryotic cell के अंदर पाया जाता है, जो कंप्लीट डेवलप सेल्स होती हैं। उसमें भी कई सारे एक्सेप्शनल केसेस हैं, जहाँ जैसे कि जो plant सेल्स हैं उनके जो गैमेट्स होते हैं उनके अंदर ये एब्सेंट होता है, हालांकि वो भी eukaryotic cell है बट उसमें एब्सेंट होता है। आरबीसी में जो होता है वो भी उसमें भी एब्सेंट होता है। और मतलब थोड़े बहुत एक्सेप्शन है, लेकिन जनरली हम क्या कहेंगे कि प्रोकैरियोटिक सेल के अंदर Golgi Complex एब्सेंट होता है और eukaryotic cell के अंदर Golgi Complex प्रेजेंट होता है। ठीक है, मतलब कहां पर पाया जा रहा है, जहां जो कंप्लीट डेवलप सेल्स होती हैं। अब हम उसके बारे में आगे बात करते हैं। इसका अगर हम नंबर्स देखें तो plant सेल्स के अंदर जो Golgi Complex की संख्या है, जो आप देख रहे हैं जो Golgi Complex, इन इनकी संख्या जो है वेरी करती है, मतलब अलग अलग सेल्स में, जैसे plant सेल में छः से बारह तक हो सकती हैं, सिक्स टू ट्वेल्व इन इन नंबर में प्रेजेंट हो सकती हैं। और वहीं पर हम बात करते हैं एनिमल सेल में, तो प्रत्येक सेल में एक Golgi Complex प्रेजेंट होता है। तो plant सेल में इनकी संख्या जो है काफ़ी सारी होती है, छः सिक्स टू ट्वेल्व, और एनिमल सेल के अंदर ये सिर्फ एक ही पाया जाता है। ईच सेल में, मतलब प्रत्येक सेल में एक एक होता है, करेक्ट। और जो लोअर एल्गी होता है, जो बिल्कुल लोअर क्लास की जो एल्गी होती है, उसमें इनकी संख्या वन होती है। और जो राइजोइडल सेल्स होते हैं उसमें काफ़ी सारे जो है इसमें पाए जाते हैं, हंड्रेड तक पाए जाते हैं, तो काफ़ी सारे हो गए। ठीक है, अब हम देखेंगे इसका साइज। Golgi Complex का जो साइज होता है, जैसे कि आपको पता है ये जो है सिक्रेटरी सेल्स होती हैं, इन, इनका जो मेन फंक्शन, फंक्शन होता है वो सिक्रेशन होता है, करेक्ट, स्त्रावन होता है। इसको हम स्त्रावी ऑर्गन्स भी बोलते हैं, सेल का स्त्रावी ऑर्गन्स। ठीक है, तो ये जो है इसके अंदर ये जो है इनका जो साइज होता है, मतलब ये सिक्रेटरी सेल्स, जैसे फॉर एग्जांपल ये लीवर में जो है, लीवर में और पेनक्रियाटिक सेल में इनकी जो साइज होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, लार्ज होता है, ठीक है। अगर आप लीवर सेल्स को देखो, क्योंकि वो सिक्रेटिक से मतलब एक तरीके से उसका सेक्रेशन काम होता है, पेनक्रियाटिक का भी जो है पेनक्रियाटिक जूस का सेक्रेशन करता है, तो जो सिक्रेटरी सेल्स होती हैं उनमें इसकी जो मतलब जो शेप या साइज होता है वो काफ़ी लार्ज होता है। बट ऐसे ऐसे भी सेल्स हैं जो कि जहाँ पर सेक्रेशन बहुत ही कम होता है या ना के बराबर होता है या सेक्रेशन नहीं होता, जैसे कि नॉन सेक्रेटरी सेल्स, जैसे फॉर एग्जांपल है इसका मसल्स, तो इसमें जो है इसका जो साइज होता है वो बहुत ही छोटा होता है, स्मॉलर होता है, करेक्ट। तो ये जो है किसके बेस पर, साइज के बेस पर या यहाँ पर इसके फंक्शन के बेस पर इसका जो साइज है वो थोड़ा डिफरेंशिएशन होता है। यहाँ पर इसका फंक्शन ज़्यादा है, मतलब ज़्यादा सेक्रेशन कर रहा है, तो इसमें इसका साइज बड़ा सा हो गया। वहाँ पर मसल्स की बात करते हैं, यहाँ पर इसका सेक्रेशन का काम नहीं है तो यहाँ पर बहुत काफ़ी स्मॉलर हो गया। तो फंक्शन के बेस पर इसका जो साइज है वो वेरी करता है। उसके बाद हम बात करते हैं लोकेशन की, ये सेल में कहाँ पर प्रेजेंट होते हैं। तो देखो यहाँ पर इसका जो इसके दोनों, जैसे आपने देखा था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में, जस्ट वहीं पर अब हम देखते हैं यहाँ पर Golgi Complex के बारे में। तो ये इसका एक जो पार्ट होता है वो बिल्कुल न्यूक्लियस के करीब होता है, जिसको हम बोलेंगे पेरी न्यूक्लियर, ठीक है। लोकेशन जो होता है एनिमल की हम बात करते हैं तो एनिमल में जैसे वर्टिब्रेट होते हैं जिनमें वर्ट, जिसमें वर्टिब्रेट कॉलम प्रेजेंट होता है, उसमें जो है ये जो है न्यूक्लियस के बिल्कुल क्लोजर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और वहीं पर हम इनवर्टिब्रेट या plant cell की बात करते हैं तो ये स्कैटर्ड फॉर्म में पाए जाते हैं, एकदम फैले हुए, ठीक है, डिफ्यूज होते हुए। तो इनका जो है सेल के अंदर जो लोकेशन है वो अलग अलग होता है। plant cell के अंदर इनकी जो लोकेशन है वो एकदम फैली हुई, पूरे सेल में छितर बितर होते रहते हैं, मतलब थोड़ा स्कैटर्ड फॉर्म में या डिफ्यूज फॉर्म में। वहीं पर हम बात करते हैं एनिमल सेल में या वर्टिब्रेट एनिमल में, तो उनमें क्या होता है, जो सेल के अंदर जो ये Golgi Complex होता है ये न्यूक्लियस के एकदम करीब प्रेजेंट होता है। करीब मतलब बिल्कुल पास, closure, closer to the nucleus, correct. अब इसका जो शेप की बात कर रहे हैं तो प्लियोमॉर्फिक कहलाता है। प्लियोमॉर्फिक मतलब एक तरीके से बहुरूपी, जैसे आपने सुना होगा बहुरूपिया, मतलब जो कई सारे रूप अपने बदल दे, किसके अकॉर्डिंग, अपनी एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग। तो ये जो है प्लियोमॉर्फिक होता है, ठीक है, according to the function various, मतलब कि जो है फंक्शन के अकॉर्डिंग जो है इनका, इसका जो रूप है वो अलग-अलग हो सकता है, अलग-अलग फॉर्म में। तो ये जो है प्लियोमॉर्फिक होता है। अब हम देखते हैं अगर इसकी स्ट्रक्चर के बारे में, ठीक है। अब हम Golgi Complex के अगर स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो इसमें जनरली थ्री कंपोनेंट नजर आएंगे। जैसे हमने एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में बात किया था तो वहां पर भी थ्री कंपोनेंट प्रेजेंट थे, लेकिन अगर हम यहाँ पर Golgi Complex की बात करें तो यहाँ पर भी थ्री कंपोनेंट आपको नजर आएंगे। Number first is that cisternae, number second is vesicles and number third is vacuoles. अगर आप cisternae की स्ट्रक्चर को देखो तो जैसे आपने पढ़ा था smooth endoplasmic reticulum, endoplasmic reticulum का जो दूसरे वाला पार्ट जिस पर राइबोसोम एब्सेंट था, जो कि लिपिड का संश्लेषण कर सकता था, उस, उससे बिल्कुल सिमिलरिटी शो करता है, ठीक है। बस इसमें क्या है, इसमें जो cisternae थे बड़े ही स्ट्रेट थे एकदम, ठीक है, एकदम स्ट्रेट टाइप के थे, लेकिन यहाँ पर स्ट्रेट नहीं होता। ध्यान से इसमें देखेंगे, इसमें जो है स्ट्रेट बिल्कुल भी नहीं होता। और दूसरा पॉइंट क्या है कि इनके जो cisternae होती है वो सैक लाइक होते हैं। देखेंगे आप, ये यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल सैक लाइक, ठीक है, ये बोल, ये गोल्जी सैक कहलाता है। दूसरा पॉइंट ये जो है अनब्रांच होता है, ठीक है। और तीसरा पॉइंट क्या है, ये पैरेलली अरेंज रहते हैं। ध्यान से आप देखेंगे एक तरीके से पैरेलल अरेंजमेंट पाया जाता है। चौथा, इन ये जो cisternae होता है इनके बीच में गैप भी प्रेजेंट होता है, इनके बीच में इंटरसिस्टर्नल स्पेस प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पर ये आपस में कनेक्ट थे, लेकिन यहाँ पर कनेक्शन आपको देखने को नहीं मिलता है, करेक्ट। और दूसरा ये आज यहाँ पर देखेंगे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर, इसमें जो है इंटर कनेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, बट यहाँ पर जो Golgi Complex होता है इनमें इंटर कनेक्शन आपको नहीं दिखाई देगा, ठीक है। इनके बीच में क्या प्रेजेंट होता है, इंटरसिस्टर्नल स्पेस, स्पेस प्रेजेंट होगा जिसको हम बोलेंगे इंटरसिस्टर्नल स्पेस, ठीक है। और इन cisternae के अंदर जो है ट्रांसपेरेंट लिक्विड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये था cisternae के बारे में। दूसरा है इसमें vesicles, दूसरा जो कंपोनेंट होता है vesicles होता है। यहाँ पर नीचे की तरफ देखेंगे, ठीक है, ये नीचे की तरफ यहाँ पर देखो, अभी आप यहाँ पर सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आपको काफ़ी इंफॉर्मेटिव पॉइंट है, वो ये है कि इसके दो सरफेस आप मान सकते हैं, ठीक है। Golgi Complex जो होता है इसको दो सरफेस में डिवाइड किया गया। नंबर, नंबर जो फर्स्ट यहाँ पर जो नीचे वाला, ठीक है, इसको हम बोलेंगे कॉनकेव साइड या कॉनकेव, कॉन, सॉरी, कॉन्वेक्स साइड या कॉन, या फिर इसको हम बोल सकते हैं जैसे कॉन्वेक्स साइड है, और दूसरा इसको हम बोल सकते हैं फॉर्मेटिव फेज, ठीक है। सरफेस भी, साइड की जगह आप सरफेस भी लगा सकते हैं। तो कॉन्वेक्स सरफेस और एक फॉर्मेटिव फेज या इसको हम सिस फेज, इसमें दो फेज होते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये जो पोलैरिटी, इसमें पोलैरिटी देखने को मिलती है, इसमें दो फेज होंगे, एक सिस फेस एक trans फेस। तो इसमें जैसे कि आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा होगा BSc 1st year में, सिस और trans फेस दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है, जस्ट लाइक वहीं पर यहाँ पर भी है, ठीक है, अपोजिट होते हैं एक दूसरे के, दो फेज होते हैं, ठीक है। तो ऊपर वाले जो फेज हो गया उसको हम बोलेंगे कॉन्केव साइड। जैसे अच्छा, इसको और भी बेहतर से समझना होगा तो आप इस डायग्राम में चले जाइए। इस डायग्राम में आपको क्या दिखाई दे रहा है, सेंटर में न्यूक्लियस है और ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है और ये जो है आपको Golgi Complex दिखाई दे रहा है, ठीक है। यहाँ पर मैंने कुछ सब, हालांकि ऐसा नहीं होता, थोड़ा Golgi Complex जो, जो है थोड़ा इधर हो जाएगा, या फिर मतलब ये दोनों एक दूसरे के बिल्कुल साइड में नहीं होते, एकदम सामने नहीं होते, ये जो है डायरेक्टली कनेक्ट रहता है। तो यहाँ पर जो है थोड़ा सब्सटेंस का वहाँ पर दिखाना था कि कैसे इसमें सब्सटेंस वैक्यूल्स बनता है, कैसे protein का इसमें जो है मॉडिफिकेशन होता है, कैसे protein का फोल्ड, फोल्डिंग होती है, तो वो सारा जो पार्ट दिखाना था इसलिए मैंने यहाँ पर इस सामने बना दिया है, ठीक है। हालांकि डायरेक्टली जो है ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम ये प्लाज्मा membrane से अटैच्ड रहता है, ये थोड़ा एक दूसरे से थोड़ा डिफरेंशिएशन जरूर होता है, ये जो है इधर साइड में हो जाएगा, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी नोट कर लेना है। तो देखो यहाँ पर इन दो सरफेस को आप इजिली समझ सकते हैं। इसमें Golgi Complex के दो साइड या दो सरफेस होते हैं।
एक सरफेस होता है कॉन्केव सरफेस, ठीक है, अवतल, ठीक है, कॉन्केव सरफेस, इसको हम मैचुरेशन फेस भी बोलते हैं और ट्रांस फेस भी बोलते हैं। ये पॉइंट नोट कर लेंगे। और ये किसकी तरफ होता है, ये प्लाज्मा membrane की तरफ होता है। अब आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि ये जो है फेस या ये जो सरफेस होगा ये प्लाज्मा membrane की तरफ होगा। कौन सा सरफेस, ट्रांस फेस, कॉन्केव सरफेस या मैचुरेशन फेस। दूसरा जो सरफेस होता है उसको हम बोलते हैं कॉन्वेक्स सरफेस, इसको उत्तल, ठीक है, हिंदी में कॉन्वेक्स को उत्तल बोलेंगे। तो ये उत्तल सरफेस, इसको ये जो है टुवर्ड्स द न्यूक्लियर membrane, ये जो है न्यूक्लियर membrane की तरफ होता है, करेक्ट। इसको हम बोलते हैं फॉर्मेटिव फेस या सिस फेस। फॉर्मेटिव फेस क्यों बोलते हैं, इसका रीजन भी मैं आपको अभी बताऊंगा कि क्योंकि इसमें जैसे फॉर एग्जांपल, चलिए मैं अभी आपको बता देता हूं। जैसे ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में दो पार्ट हैं, एक तो है स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। अब ये जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इस पर राइबोसोम प्रेजेंट है और राइबोसोम का फंक्शन होता है protein का संश्लेषण करना, और वहीं पर हम स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है इसका फंक्शन होता है लिपिड का संश्लेषण करना। तो ये जो है लिपिड या protein का जो संश्लेषण करके एक वैक्यूल में, जैसे ये वैक्यूल प्रेजेंट हो गया, सॉरी vesicles प्रेजेंट हो गया, इस vesicles के अंदर ये जो है पैकेजिंग करके एक तरीके से इसके अंदर जो है लिपिड भी हो सकता है और protein भी हो सकता है। तो यहाँ पर ये वैक्यूल्स यहाँ से एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से निकल गया, ठीक है। तो अब यहाँ पर लिपिड भी हो सकता है या protein भी हो सकता है, ये जो वैक्यूल एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से निकला। अब ये एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जाता हुआ ये आ गया किस सरफेस पर, कॉन्वेक्स सरफेस पर, ठीक है, या फॉर्मेटिव, क्योंकि यहीं से फॉर्मेशन स्टार्ट होगा। क्योंकि देखो जो protein का संश्लेषण हो रहा है, ठीक है, अब ये जो proteins का संश्लेषण हुआ राइबोसोम से डायरेक्टली, अब इसमें ये ज़रूरी नहीं है, अब ये कॉम्प्लेक्स बनाने के लिए, जैसे फॉर एग्जांपल मैं हीमोग्लोबिन की बात करता हूँ, हीमोग्लोबिन एक बड़ा ही कॉम्प्लेक्स protein होता है, ठीक है, लेकिन वहाँ पर वो डायरेक्टली कॉम्प्लेक्स वो कैसे बना, स्टार्टिंग में जो वो प्रोड्यूस होता है तो वो एक तरीके से एक सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन के थ्रू जो है, मतलब कि एक सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन के फॉर्म में होता है, ठीक है। जब हीमोग्लोबिन फर्स्ट टाइम प्रोड्यूस होता है तो वो सिंगल पॉलीपेप्टाइड चेन के फॉर्म में प्रेजेंट होता है, लेकिन अब वहाँ पर उसका फोल्डिंग करना है, केमिकल modification करना है, तो ये सारा प्रोसीजर कहाँ पर होगा, Golgi Complex के अंदर या golgi apparatus के अंदर। अब देखो क्या होगा, ये जो है वैक्यूल जो है वो आकर के अटैच हो जाएगा इसके इस यहाँ पर कॉन्वेक्स सरफेस पर, ठीक है, इसके कॉन्वेक्स सरफेस पर यहाँ पर जो आगे cisternae होता है यहाँ पर आएगा और इसके ऊपर अटैच होकर के, और इसके अंदर ये जो रेड रेड कलर का आपको स्पॉट दिखाई दे रहा है, सपोज करो ये एक protein या lipids है, ये आकर के इसके अंदर एंटर कर जाएगा, करेक्ट। अब ये cisternae के अंदर एंटर करने के बाद इसका ये जो पार्ट है, इस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं गोल्जियन वैक्यूल्स। ये जो फूला हुआ स्वेलिंग पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं गोल्जियन वैक्यूल्स। ये यहाँ पर किनारे पर अटैच हो जाएगा, ठीक है। अब ये जो पूरा इकट्ठा होकर के यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें फोल्डिंग हो जाएगा, इसका केमिकल modification करने के लिए जो जो है एक स्टेप बाय स्टेप में गुजरता है। तो ये जो रेड कलर का जो स्पॉट स्पॉट दिखाई दे रहा है ये यहाँ पर आए करके इसके अंदर इकट्ठा हो जाएगा, और फिर ये बडिंग के थ्रू, बडिंग के थ्रू जो है ये सेपरेट हो जाएगा। यहाँ से सेपरेट होने के बाद अब ये फिर दोबारा से नए इस, इस सभी अपरेटस के अंदर जो है सभी cisternae के अंदर ऐसे जैसे यहाँ पर हुआ था ऐसे सभी में गुजरता रहता है। गुजरने के बाद तब जाकर ये तैयार हो जाता है। अब ये जो protein तैयार हुआ ये बिल्कुल मैच्योर होता है, ठीक है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, मैच्योरेशन फेज। यहाँ पर रॉ मटेरियल था, कच्चा माल था, और यहाँ पर पका हुआ माल था, ऐसे आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब ये पूरी तरीके से फोल्डेड protein या कॉम्प्लेक्स protein में, अ, जो है प्रिपेयर हो चुका है। अब इसको जिस टारगेट ऑर्गन, जैसे कि मैंने आपको बताया कि Golgi Complex ट्रैफिक पुलिस की तरह वर्क करता है, जिसको जहां पर भेजना है वहीं पर भेजता है। ऐसा नहीं है कि कोई भी protein या lipids तैयार हो गया और जाकर प्लाज्मा membrane में एंटर कर गया या सेल से, ये एक्सोसाइटोसिस के थ्रू बाहर भी निकल सकता है, ठीक है। एक्सोसाइटोसिस एक होता है एंडोसाइटोसिस प्रोसीजर, एक होता है एक्सोसाइटोसिस प्रोसीजर। तो ये जो है ये मॉलिक्यूल ये जो आपको दिखाई दे रहा है vesicles या वैक्यूल्स, ये जो है बाहर निकल जाता है, करेक्ट। अब इसके अंदर ये पूरी तरीके से मैच्योर हो गया है, तो इसे हम बोलेंगे, इसलिए इसको हम बोलते हैं मैच्योरेशन फेज। तो इसके दो फेज हो गए जो कि मैं I think आपको क्लियर हो गया होगा। दूसरा स्ट्रक्चर इसमें वैक्यूल्स होता है। वैक्यूल्स एक बड़ी सी स्फेरिकल स्ट्रक्चर आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा कि दो साइड हैं Golgi Complex के, एक कॉन्वेक्स और एक कॉन्केव, ठीक है। कॉन्वेक्स साइड जो होता है वो फॉर्मेटिव फेज कहलाता है या सिस फेज कहलाता है, और कॉन्केव साइड जो होता है वो यहाँ पर नोट करेंगे मैचुरेशन फेज कहलाता है या trans फेज कहलाता है, करेक्ट। अब ये जो नंबर ऑफ cisternae है, ये जो cisternae Golgi Complex के अंदर जो cisternae है, ये इनका जो नंबर होता है वो वेरी करता रहता है। Number of cisternae is variable. Plant के अंदर 10 से 20 हो सकता है, एनिमल के अंदर 6 से 12 हो सकता है, और फंजाई में यूनिसिस्टर्नल मतलब कि सिर्फ एक cisternae ही प्रेजेंट होता है फंजाई के अंदर। इसलिए कभी-कभी हम बोल देते हैं कि प्ला-, जो फंजाई का होता है, फंजाई सेल के अंदर उसके अंदर एब्सेंट होता है, जो Golgi Complex होता है वो एब्सेंट होता है, इसलिए भी कभी-कभी कह देते हैं। लेकिन इसमें जो है कभी-कभी यूनिसिस्टर्नल मतलब कि एक cisternae देखने को मिल जाता है। तो ये अब तक हमने देखा Golgi Complex Structure के बारे में। हम कहेंगे थ्री मेजर कंपोनेंट सब बना होता है, cisternae, vesicles और वैक्यूल्स। vesicles छोटे-छोटे होते हैं, वैक्यूल्स बड़े-बड़े स्फेरिकल होते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं vesicles छोटे-छोटे और किस सरफेस पर, कॉन्वेक्स साइड में। वैक्यूल्स जो होते हैं वो ऊपर बड़े-बड़े स्फेरिकल होते हैं और ये कहाँ पर प्रेजेंट होंगे, कॉन्केव साइड में। अब हम देखेंगे थोड़ा सा इसका फंक्शन। फंक्शन में secretion, cell, cell plate formation करता है, सेल वॉल का फॉर्मेशन करता है, और जो स्पर्म है उसके आगे वाला जो टिप या आगे वाला जो सिरा होता है, एक्रोसोम जिसको हम बोलते हैं, उसके अंदर हाइलुरोनिडेज enzyme होता है जो कि वहाँ पर एग सेल होता है उसको वहाँ पर लाइसिस करने के लिए प्रेजेंट होता है। तो ये सारा जो है उसमें Golgi Complex जो एक्रोसोम होता है उसमें Golgi Complex ही प्रेजेंट होता है। और भी ये हार्मोन्स का प्रोडक्शन करता है, लाइसोसोम का फॉर्मेशन भी यहाँ पर Golgi Complex का ही काम होता है, ठीक है। और केमिकल कंपोजिशन देखो तो ये फॉस्फोलिपिड्स, enzymes, कार्बोहाइड्रेट्स का बना होता है, ठीक है। मेन फंक्शन मैंने आपको बताया कि इसका दो मेन फंक्शन है, एक होता है सिंप, इसका सिक्रेशन, मेन इसका फंक्शन सिक्रेशन है। और सिक्रेशन भी दो टाइप का होता है, एक सिंपल से डिफ्यूजन हो जाता है, सिंपली फैल जाता है जो मटेरियल होता है साइटोप्लाज्म के अंदर या टारगेटेड सेल, और दूसरा होता है रिवर्स पिनेटोसाइट्स, ठीक है, पिनोसाइटोसिस, सॉरी, दूसरा होता है रिवर्स पिनोसाइटोसिस। इसको थोड़ा समझेंगे ध्यान से, जैसे प्लाज्मा membrane हो गया, ठीक है, ये हो गया प्लाज्मा membrane. एक तो होता है कि पिनोसाइटोसिस कैसे होता है, सिंपल प्लाज्मा membrane में कोई यहाँ पर मटेरियल आया, ठीक है, अब ये मटेरियल जो है आकर के इससे अटैच हुआ, फिर ये तरीके एक तरीके से ये पिनोसोम का फॉर्मेशन हुआ और ये पिनोसोम तैयार। तो इस तरीके से कभी-कभी पैकेजिंग हो जाती है प्लाज्मा membrane के थ्रू। लेकिन अगर इसका रिवर्स हो जाए, मतलब ये जो मटेरियल है ये दोबारा से, जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अब ये जो मटेरियल है यहाँ पर आकर के cisternae से अटैच होकर के अपना जो मटेरियल है उसको रिलीज कर रहा है इसके अंदर, तो इसको हम बोलते हैं रिवर्स पिनो, पिन, सॉरी <laughs> पिनोसाइटोसिस। सो गाइज यहाँ पर आप फटाफट इसको नोट करेंगे। अब हम थोड़ा सा इसको हम क्या करेंगे, अब जैसे कि मैंने इंट्रोडक्शन आप, आप ऑलरेडी दे दिया है, तो अब आपको इसको सिंपली क्या करेंगे, थ्योरेटिकल। अब हमारा टॉपिक होगा कि हम इसको थ्योरेटिकली कैसे, इंट्रोडक्शन क्या है, प्रॉपर्टी क्या है, स्ट्रक्चर क्या है, सब इसको थ्योरेटिकली एक्सप्लेन करेंगे। पहले आप इसको फटाफट नोट करें। गाइज अब आपके सामने ये थ्योरी है Golgi Complex, Golgi body या golgi apparatus की, जिसमें मैंने स्टार्टिंग में जो इंट्रोडक्शन दिया था वही थ्योरी अब आपके सामने डायरेक्टली यहाँ पर है। इसके बेस पर आप एग्जाम पेपर में भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। ये एनसीईआरटी बेस्ड थ्योरी है, ठीक है, एनसीईआरटी की बुक्स में से ली गई थ्योरी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एक एक पॉइंट इसका इंपॉर्टेंट है। सभी इसमें जो Golgi body को एक्सप्लेन किया गया है पॉइंट टू पॉइंट किया गया है, मतलब यहाँ से इसकी जो थ्योरी है वेरी इंपॉर्टेंट। सो देखो, सबसे पहले हम अगर हम डिस्कवरी की बात करते हैं, सबसे पहले तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर उसके बाद हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अब हम देखते हैं सबसे पहले discovery. Golgi body is also called lipochondria और इडियोसोम्स। Golgi body को हम लाइपोकॉन्ड्रिया भी बोलते हैं, इडियोसोम भी बोलते हैं एंड डाल्टन कॉम्प्लेक्स भी बोलते हैं, क्योंकि डाल्टन ने इसकी अल्ट्रा स्ट्रक्चर को प्रोवाइड किया था। और Golgi Complex बोलते हैं और golgi apparatus भी। Through through was first observed by George. George ने सबसे पहले ऑब्जर्व किया था 1867 में, but its morphological details were given by Golgi, Camillo Golgi. Camillo Golgi ने 1898 में इसकी मॉर्फोलॉजिकल डिटेल्स को दिया था, जिसके लिए उन्हें नोबेल प्राइज से अवार्डेड किया गया था, ठीक है। 1906 में नोबेल प्राइज से उन्हें अवार्ड किया गया। And in a nerve cells of cats and owl, जो बिल्ली एंड जो आउल होता है, उल्लू जो होता है, उसकी नर्व सेल्स के अंदर इसको इन्होंने उसको एक्सप्लेन किया। And It is a light microscopic organelle, ये जो है लाइट माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनल है। और दूसरा नंबर पॉइंट है ऑक्यूरेंस, प्राप्ति स्थान कहाँ पर पाया जाता है। So Golgi body is absent from the prokaryotic, जितने भी प्रोकैरियोटिक सेल्स होता है जो कि लेस डेवलप सेल है उसमें ये एब्सेंट होता है। और जितने भी हाई डेवलप सेल जाते हैं it is present in all the eukaryotic except mature mammalian RBC, red blood corpuscles में एब्सेंट होता है, मैच्योर मैच्योर आरबीसी में एब्सेंट होता है। और spermatozoa of bryophyta and pteridophyta and sieve tubes of cells of the phloem of angiosperm. जैसा कि मैंने आपको बताया था टेरिडोफाइटा का स्टीलर सिस्टम एक्सप्लेन करते वक्त कि जो स्टीलर सिस्टम होता है इसमें फ्लोएम जो होता है complex tissue xylem and phloem, phloem के अंदर जो सिव ट्यूब्स होती हैं उनके अंदर ये जो Golgi Complex होता है ये एब्सेंट होता है। वहां पर इसकी बात की गई है, जो सिव ट्यूब्स होता है this is the component of phloem, ठीक है। दूसरा पॉइंट उन्होंने क्या कहा, spermatozoa of bryophytes and pteridophyte, इस, इस ब्रायोफाइट और इस, और टेरिडोफाइट की जो स्पर्मेटोजोआ है उसके अंदर एब्सेंट होता है। तीसरा पॉइंट उन्होंने क्या कहा कि जो mature mammalian RBC red blood red blood corpuscles जो होता है उसके अंदर भी एब्सेंट होता है। बाकी सभी जितने भी eukaryotic सेल्स होती हैं जो कि कंप्लीट डेवलप जिसके अंदर एनिमल और plant cell आता है उसमें प्रेजेंट होता है, करेक्ट। तीसरा पॉइंट है पोजीशन। पोजीशन क्या है इसकी, इन द वर्टिब्रेट सेल, जो वर्टिब्रेट सेल है Golgi body is single, single होता है जिसको हम बोलते हैं गोल्जीसोम, एंड लोकलाइज्ड एज, इसकी जो लोकेशन होती है and occupies a fixed position, fixed position होती है, and it lies around a above centriole near the nucleus, nucleus के बिल्कुल क्लोज पास में पाया जाता है। While a number of Golgi bodies are perinuclear around the nucleus, मतलब ये जो है अराउंड द न्यूक्लियस पाया जाता है और in the nerve cells. Invertebrate, in the invertebrate and plant cells a number of Golgi bodies are scattered, जो कि मैं ऑलरेडी ये सारी पॉइंट मैं इंट्रोडक्शन में बता चुका हूँ, बस यहाँ पर थोड़ा हम थियोरेटिकली नोट कर रहे हैं, थोड़ा रिवाइज कर रहे हैं ताकि हमको अच्छे से याद हो जाए। जैसे ये तो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ कि वही स्कैटर्ड फॉर्म में पाया जाता है, इरेगुलरिटी होते हैं इन साइटोप्लाज्म के अंदर, and are called dictyosome. Plant cell के अंदर इसको हम डिक्टियोसोम बोलते हैं। This condition is called diffuse, जो स्कैटर्ड फॉर्म में पाए जाते हैं, बिखरे हुए पाए जाते हैं सेल के अंदर, condition this is called diffuse, फैलना, ठीक है। उसके बाद पॉइंट आता है शेप। शेप तो शेप इनकी कैसी होती है, it it varies and depend upon the functional state of the cell, so is called is pleomorphic organelle. ये जो है प्लियोमॉर्फिक मतलब कि बहुरूपी होता है, अपना जो रूप होता है वो इस फंक्शन के अकॉर्डिंग चेंज करता रहता है। So we can say this is the pleomorphic organelle. उसके बाद आता है साइज एंड नंबर। इसका जो साइज होता है और नंबर होता है। It is a large size in mature functional and secretory cells. इसका जो साइज होता है बिल्कुल, अ, मैच्योर, जो मैच्योर फंक्शनल सेक्रेटरी सेल्स होती है और जो जर्मिनल सेल्स होती है जिसमें सबसे ज़्यादा सेक्रेशन होता है, उसमें इसकी, इसका जो साइज होता है वो काफ़ी लार्ज होता है। ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ ड्यू टू द फंक्शन। यहाँ पर फंक्शन की दृष्टिकोण से देखा गया है कि जो सिक्रेटरी सेल्स है और जर्मिनल सेल्स है उसमें ज़्यादा सेक्रेशन होता है, ज़्यादा फंक्शन है, इसलिए उसका जो साइज है वो लार्ज है। बट वहीं पर हम बात करते हैं small in a non secretory cells, for example muscle cells. जो हमारी मसल्स होती है उसमें बहुत ही कम सेक्रेशन होता है या सेक्रेशन बिल्कुल भी नहीं होता, तो उसमें जो इसका साइज है बहुत ही स्मॉल होता है, करेक्ट। तो ये भी फंक्शन के अकॉर्डिंग ही हुआ। The number of dictyosome in plant cell is highly variable, मतलब कि जो डिक्टियोसोम या Golgi Complex जो होता है plant cell के अंदर हाईली वेरिएबल होता है। For example one in lower algae, मतलब एक जो, अ, लोअर एल्गी होता है उसमें इनकी संख्या एक होती है। एंड जो कारा एल्गी है, कारा एल्गी में लगभग पच्चीस, अ, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अप्रोक्स, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अप्रोक्स राइजोइडल सेल्स के अंदर प्रेजेंट होती है। मतलब राइजोइडल सेल्स जो कारा की जो राइजोइडल सेल्स होती हैं उसमें जो इनकी संख्या है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड होता है, correct. So guys average number of, average number range is ten to twenty dictyosome per plant cells. मतलब जो plant cells हैं उसमें जो एवरेज नंबर देखा गया तो लगभग प्रत्येक सेल के अंदर टेन टू ट्वेंटी dictyosomes प्रेजेंट होते हैं, दस से लेकर बीस तक। स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं। Structure under the electron microscope by Dalton Felix 1954, इन्होंने जो अल्ट्रा स्ट्रक्चर दिया था। The Golgi body is form three types of elements, ये जो है थ्री टाइप्स ऑफ एलिमेंट्स से मिलकर बना होता है। Number first is that cisternae, number second is vacuoles, number third is vesicles. So cisternae की अगर हम बात करते हैं, जैसा कि मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ cisternae की स्ट्रक्चर और उसके बारे में। देखो ये cisternae की स्ट्रक्चर है जो कि फ्लैट होता है, एकदम फ्लैट, ठीक है, चपटा होता है और किनारे से ये स्वेलन पार्ट होता है। इसके दोनों, दोनों एंड पर आप देखेंगे स्वेलन पार्ट, फूला हुआ भाग होता है जिसको हम गोल्जियन वैक्यूल्स बोलते हैं, करेक्ट, गोल्जियन वैक्यूल्स। तो इसको भी नोट करेंगे, इसकी थ्योरी को भी नोट करेंगे। Also called flattened sacs and और सेक्यूल्स और पैरेलल membrane, ये जो है एक पैरेलली प्रेजेंट होते हैं, एक के बाद एक के बाद एक पैरेलल मेम्ब्रेन्स होती हैं। And these are elongated, double layered होता है, इलोंगेटेड होता है and flat and covered and covered component with a swollen ends, दोनों तरफ देख, देख सकते हैं स्वलन एंड्स प्रेजेंट है। And upon the other swollen ends of the sister, uh, cisternal is called Golgian vacuoles. ये जो किनारे वाला जो फूला हुआ भाग है इसको हम बोलते हैं गोल्जियन वैक्यूल्स। और इनकी जो संख्या है वो एनिमल सेल में तीन से बारह, एनिमल सेल के अंदर थ्री टू ट्वेल्व होती है और plant cell के अंदर टेन टू ट्वेंटी, मतलब plant cell के अंदर इनकी संख्या ज़्यादा होती है, करेक्ट। तो इसको फटाफट नोट करें।
तो guys number second component heading डालेंगे वैक्यूल्स। सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, स्क्रीन फिर बाद में आप इसको नोट कर सकते हैं। और अभी आप यहाँ पर समझिए, जैसे नंबर सेकंड कंपोनेंट इसका जो Golgi Complex होता है वो है वैक्यूल्स। वैक्यूल्स जो है स्फेरिकल स्ट्रक्चर है, जिसे मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो लिखेंगे इसके बारे में, these are spherical components and each about, इसका जो डायमीटर होता है वो 1600 एंगस्ट्रॉन्ग का होता है and lie towards the concave sides in the cisternae. ये देखो, ये है convex side, this is the concave sides. तो ये जो है कॉन्केव साइड्स की तरफ लाई करता है cisternae के। ये cisternae का कौन सा पार्ट है, देखो ये cisternae का कौन सा पार्ट होगा, इसको हम बोलेंगे concave side and this is the convex side, जी नीचे वाला पार्ट कॉन्वेक्स साइड्स होगा। तो कॉन्वेक्स साइड्स जो होता है वो वहाँ, वहाँ से जो कोई भी vesicles है वो एंटर करता है, वहाँ से जो सब्सटेंस है वो एंडी-, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से vesicles जो होता है वो आकर के इससे अटैच रहता है। अटैच होने के बाद वो protein रिलीज़ कर देता है। protein या lipids कोई भी सब्सटेंस इस Golgi body के जो cisternae है इस पर रिलीज़ कर देता है। फिर उसके बाद धीरे धीरे ये जो है step by step by step यहाँ पर आकर के इसमें वैक्यूल का फॉर्मेशन हो जाता है। तो देखो क्या होगा, जैसे protein है, protein के साथ अटैच हो जाएगा कोई कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज अटैच हो जाएगा, ग्लाइकोप्रोटीन बना देगा। lipids के साथ अगर अटैच हो गया तो ग्लाइकोलिपिड्स बना लेगा, ठीक है। अब वो ग्लाइकोलिपिड्स की ज़रूरत जहाँ पर होगी या ग्लाइकोप्रोटीन की ज़रूरत जहाँ पर होगी वहीं पर जाकर के वो अटैच हो जाएगा, टारगेटेड ऑर्गन्स तक पहुँच जाएगा, करेक्ट। तो यही फंक्शन होता है, ठीक है, यही ट्रैफिक पुलिस की तरह इसी तरह से ये वर्क करता है। सो वैक्यूल्स के बारे में हमने लिखा। नंबर सेकंड, नंबर थर्ड जो कंपोनेंट होता है Golgi Complex का वो है vesicles. सो vesicles क्या है, these are the small size components, ठीक है, ये जो है स्मॉल साइज के कंपोनेंट्स होते हैं। एंड ईच अबाउट इनका जो डायमीटर होता है 14 एंगस्ट्रॉन्ग होता है, ठीक है, 14 एंगस्ट्रॉन्ग का डायमीटर है। At present along the convex surface, ये जो है cisternae के रेस्पेक्ट में कॉन्वेक्स सरफेस में प्रेजेंट हो गए। And vesicles are of two types, two types के vesicles होते हैं, smooth vesicles which contain secretory product, जिसके अंदर सेक्रेटरी प्रोडक्ट प्रेजेंट होता है, और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम या Golgi Complex का सेक्रेटरी प्रोडक्ट प्रेजेंट जो है, सिक्रेटरी सब्सटेंस प्रेजेंट होता है। एंड कोटेड vesicles, जो दूसरा टाइप का जो एंडो vesicles होता है उसको हम बोलेंगे coated vesicles with rough surface and generally lie near the convex surface, correct. और एक, एक ये इंपॉर्टेंट पॉइंट इन दोनों सरफेस के बारे में, कॉन्केव और कॉन और जो कॉन्वेक्स सरफेस है उसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर लिखेंगे। The Golgi body has a definite polarity, इसमें जो है पोल्स बनते हैं cis and trans, and its concave side is always directed towards the cell membrane, ये जो है टू सेल membrane की ओर प्रेजेंट होता है। And called the maturation phase, जिसको हम बोलेंगे मैच्योरेशन फेज या trans फेज। वहीं पर while its convex surface it towards the nucleus and the called is formation phase, ये जो है न्यूक्लियस के ऊपर तरफ प्रेजेंट होता है, इसका जो कॉन्वेक्स सरफेस होता है वो न्यूक्लियस की तरफ प्रेजेंट होता है एंड इसको हम फॉर्मेशन फेज बोलते हैं क्योंकि यहीं से जो भी vesicles होता है या मॉलिक्यूल्स होता है उसके अंदर protein या lipids का फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाता है, correct. And this is also called is cis phase, understand. And it appear, ये अपीयर कब होता है, कब दिखाई देगा, that material are Transported, uh, transported from the cis to trans by vesicles. जब वेसिकल्स जो होता है उसके अंदर जो, अ, मटेरियल है उसका ट्रांसपोर्ट जब होता है तब हमको पता चलता है कि हाँ ये कॉन्वेक्स साइड है and this is a con-, concave side, ठीक है, एक ट्रांस और एक सिस फेज। केमिकल कंपोजिशन की अगर हम बात करते हैं Golgi Complex के, तो आपको इसमें दिखाई देंगे phospholipids, enzymes and carbohydrates. So phospholipids में फ्रॉम द फॉस्फोलिपिड जो होता है वो Golgi Complex का membrane, ठीक है, वो जो है membrane बनाता है। और नंबर सेकंड enzymes जो होते हैं जैसे एसिड फॉस्फेट प्रेजेंट होते हैं, जैसे एडीपीएस, एडीपीएस एडिनोसिन डाइफॉस्फेट। अब ये N, M G two plus A T P S मतलब M G two plus adenosine triphosphate, adenosine triphosphate. ग्लाई, अ, इसमें आपको लिखेंगे ग्लूकोसामिनेज एंड ट्रांसफरेज एटसेट्रा। ये सारे enzymes जो है Golgi Complex के कंपोनेंट में या केमिकल कंपोजिशन में प्रेजेंट होते हैं। नंबर थर्ड पॉइंट है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स में glucose, mannose and galactose etcetera, इसमें इस टाइप के जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो पाए जाते हैं, ठीक है। सो गाइज ये जो आप देख रहे हैं ये है फ्लो ऑफ सिक्रेटरी मटेरियल, कैसे सिक्रेटरी मटेरियल का फ्लो, फ्लोवेंस होता है। जैसे ये हमारे पास है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से जो वेसाइकल्स है वो वहाँ से रिलीज हो गया, जो राइब-, जब देखो ये है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का S E R, S E R मतलब स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जहाँ से लिपिड का संश्लेषण होता है, और ये है रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जहाँ से protein का संश्लेषण होता है। तो यहीं से जो है वेसाइकल्स के फॉर्म में उसमें जो protein या lipids जो होते हैं यहीं से रह-, निकलते हैं, यहाँ से फ्लोइंग स्टार्ट हो जाता है और ये जो है golgi apparatus के जो cisternae पर जाकर अटैच हो जाता है, फिर वहाँ से वो lipids या protein को स-, वहाँ पर रिलीज़ कर देता है, ठीक है। अगर protein होगा तो वो, वो जो है आगे चल के एकदम कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, lipids होगा वो आकर आगे चल करके किसी कार्बोहाइड्रेट से ऐड होकर के ग्लाइकोप्रोटीन या ग्लाइकोलिपिड्स के रूप में किसी वैक्यूल्स में आकर के बंद हो जाता है। तो पैकेजिंग का भी काम होता है। अभी हम देखेंगे Golgi Complex के फंक्शन के बारे में, Golgi Complex function कैसे करता है। तो सबसे पहले आप इसको नोट करें, देखो यह है मैच्योरिंग फेज, यह है फॉर्मिंग फेज और this is a transition vesicles. और ये क्या है, एक पूरा रिप्रेजेंट कर रहा है flow of secretory material, secretory material का फ्लो कैसे होता है और किधर होता है, करेक्ट। तो इसको फटाफट आप नोट करें। अरे दोस्तों ये लास्ट हेडिंग है function of Golgi complex, most important topic. किसी भी सेल ऑर्गन्स की स्ट्रक्चर और उसका फंक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट। कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जाते हो आपका ये जो फंक्शन होता है काफ़ी इंपॉर्टेंट, इस पोर्शन से, इस टॉपिक से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। देखो यहाँ पर बेसिकली हमें पता चलता है, जैसे फॉर एग्जांपल आप कहते हो कि जो थायरोक्सिन हार्मोन है वो कहाँ से निकलता है, थायराइड ग्लैंड से। लेकिन जब आप ये समझते हो कि थायरोक्सिन भी कहाँ से रिलीज होता है, उसको कौन बनाता है, तो वो चीज़ आप यहाँ पर पढ़ोगे, मतलब बिल्कुल डीपली कि कहाँ से बन रहा है, सेंटर पॉइंट कहाँ पर है, करेक्ट। तो अभी हम देखेंगे Funtion of Golgi Complex. तो पह-, इस वीडियो का सबसे पहला वाला पार्ट जो मैंने अपलोड किया था वो इंपॉर्टेंट है, और ये लास्ट वाला पार्ट जो कि फंक्शन है, ये दोनों पार्ट अच्छे से रिवाइज कर लें। तो सबसे पहला देखो फंक्शन क्या है, it is a involved in cell secretion. Major function जो Golgi body का या Golgi Complex का होता है वो है सेक्रेशन करना। So is large size in the secretory cells, इसी वजह से सेक्रेटरी सेल्स के अंदर जो इनका साइज होता है वो काफ़ी बड़ा या लार्ज होता है। It helps in the formation of hormone. ये जो है हार्मोन्स का फॉर्मेशन करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल थायराइड ग्लैंड्स के अंदर ये थायरोक्सिन का फॉर्मेशन करते हैं। तो अभी आपने क्या देखा कि थायराइड ग्लैंड के अंदर थायरोक्सिन हार्मोन बनता है और वो कहाँ से बनता है? Golgi Complex के थ्रू ही बनता है। तीसरा पॉइंट क्या है? It takes part in the cell plate formation during the cytokinesis in the plant cells. Plant cells में जब साइटोकाइनेसिस का प्रोसीजर होता है उस समय प्लेट का फॉर्मेशन कौन करता है? Golgi Complex, ठीक है। It helps in the synthesis of pectic substance. जैसे आपने सुना होगा कि plant cells के अंदर या एनिमल सेल्स के अंदर, जनरली plant cells के अंदर आप सुनते हैं कि ये जो है पेक्टिक सब्सटेंस का बना होता है। दैट मीन्स वो पेक्टिक सब्सटेंस कौन, कौन सिक्रेट करता है? Golgi complex. Number fifth, formation of acrosome of sperms, most important procedure, इसलिए मैंने यहाँ पर डायग्राम भी बनाया है। देखो एक्रोसोम का फॉर्मेशन जो होता है वो Golgi Complex एक तरीके से उसका ही modification होता है, रूपांतरण होता है। देखो ये सेंटर में जैसे ये सेल है, ये न्यूक्लियस है, ये माइटोकॉन्ड्रिया है, ये न्यूक्लियोलस है, and this is a centriole, this is a dictyosome. Dictyosome is also called Golgi complex. So अब देखो इसमें जो है आगे की तरफ एक्रोसोम का फॉर्मेशन हो जाता है, ये डिक्टियोसोम है, ये mitochondria, this is the distal central and axial filament, ठीक है, डिस्टल सेंट्रियोल। उसके बाद नंबर थर्ड डायग्राम देखेंगे, इसमें एक्रोसोम का फॉर्मेशन हो गया, ये प्रॉक्सिमल पार्ट्स हो गया, ये सेंट्रियोल हो जाएगा, ये distal centriole, and this is a axial filament. Axial filament last में जाकर के टेल बनाता है और आगे वाला पार्ट में देखेंगे ये हेड बन चुका है एक्रोसोम। एक्रोसोम के अंदर हाइड्रोलिटिक enzymes होता है जिसका नाम होता है हाइलुरोनिडेज एंजाइम, जो कि एग सेल में जाकर के जब फ्यूजन करता है तो उसे लाइसिस करता है, करेक्ट। और ये मिडल पार्ट हो जाएगा, मिडल पीस, और दिस इज अ टेल। तो ये जो इसका एक्रोसोम होता है ये Golgi Complex का ही रूपांतरण होता है, ठीक है। इसी, इसी, इसी Golgi Complex में ही हार्मोन्स का सेक्रेशन होता है, जो कि मैंने आपको नाम बताया हाइलुरोनिडेज, हाइलुरोनिडेज एंजाइम, ठीक है। आगे हम बढ़ते हैं। अ, यहाँ पर ये जो नोट कर सकते हैं प्रोसीजर, एक्रोसोम फॉर्मेशन का प्रोसीजर। उसके बाद है it helps in the formation of primary lysosome. Primary lysosome का फॉर्मेशन भी Golgi Complex के थ्रू ही होता है। And it takes a part in the vitellogenesis, that means yolk synthesis. Eggs के अंदर जो योल्क का सिंथेसिस होता है उसमें भी इसी का पार्टिसिपेशन होता है। It is the, it is involved in biosynthesis of glycoprotein and glycolipids, correct, जो कि मैंने आप बता भी चुका हूं कि कैसे इनमें ग्लाइकोलिपिड्स और ग्लाइकोप्रोटीन्स का फॉर्मेशन होता है, करेक्ट। इन एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, फिर उसके बाद वैक्यूल्स के फॉर्म में, ठीक है, vesicles की फॉर्म में वो जाता है, फिर उसके बाद cisternae से अटैच होकर के उनके अंदर, तो धीरे धीरे मतलब लास्ट में जो रॉ मटेरियल से राइप मटेरियल, ठीक है, ऐसे बनता रहता है। उसके बाद, उसके बाद है topic it participate in transformation of membranes and recycling of plasma membrane. ये जो है प्लाज्मा membrane में रिसाइकलिंग करता है और ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ पार्टिसिपेट करता है transformation of membranes, correct. And concentration and storage of secretory product.
Concentration and storage of secretory product में काम करता है, मतलब सेक्रेटरी प्रोडक्ट का स्टोरेज भी करता है, कंसंट्रेशन सांद्रता भी बनाए रखता है, and synthesis of carbohydrates and glycoproteins. अब आप जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने जैसे पेनक्रियाज आपने नाम सुना होगा, तो पेनक्रियाज में जो आपने सुना होगा कि इससे प्रोटियोज और प्रोटीएज और लाइपेज एंजाइम का सेक्रेशन होता है। तो उस पेनक्रियाज के अंदर ऐसा क्या होता है, कौन सी ऐसी सेल्स होती हैं जो कि प्रोटीएज और लाइपेज का सेक्रेशन करती हैं? सो गाइज एक्सोक्राइन सेल्स के वो वो सेल का नाम है एक्सोक्राइन सेल्स, और इस एक्सोक्राइन सेल्स के अंदर ही Golgi Complex होता है, golgi apparatus होता है, जो कि डाइजेस्टिव एंजाइम का सेक्रेशन करते हैं, जिनका नाम प्रोटीएज और लाइपेज। ये जो है बायोमोलिक्यूल्स का उपापचय में काम आते हैं, ठीक है, मेटाबॉलिज्म में काम आते हैं। उसके बाद नंबर सेकंड आप देखेंगे इंटेस्टाइन म्यूकोसा। इंटेस्टाइन म्यूकोसा का जो पार्ट है उससे उसके अंदर कौन सी सेल्स प्रेजेंट होंगी? गोबलेट सेल्स। ये जो गोबलेट सेल्स होती हैं इनसे म्यूकस और जाइमोजन एंजाइम का सेक्रेशन होता है, ठीक है। तो इस गोबलेट सेल्स के अंदर भी क्या प्रेजेंट होता है? golgi apparatus, जो कि इस एंजाइम का सेक्रेशन करता है। तीसरा पॉइंट है इंटेस्टाइन म्यूकोसा का ही एक पैनेथ सेल है, ठीक है, पैनेथ सेल से प्रोटीएज एंजाइम का सेक्रेशन होता है। उसके बाद लीवर सेल्स की बात करते हैं तो लीवर के अंदर हिपैटिक सेल्स प्रेजेंट होती है जिसमें Golgi Complex होता है जो कि लाइपेज एंजाइम का सिक्रेशन करता है। तो इसका अलग-अलग जो ऑर्गन्स होते हैं उसमें उसकी सेल्स के अंदर अलग-अलग तरीके से मॉडिफिकेशन, या जैसे कि मैंने आपको बताया प्लियोमॉर्फिक होता है, बहुरूपी होता है, तो इस तरीके से इसमें पाया जाता है, करेक्ट। सिक्रेटरी सेल्स में बहुत सारी जो सिक्रेटरी सेल्स होती हैं उसी के अंदर Golgi Complex भी प्रेजेंट होता है, जनरली eukaryotic cell. ब्लड की बात करते हैं, ब्लड के जो प्लाज्मा सेल्स होता है उसमें इम्यूनोग्लोब्यू-, इम्यूनोग्लोबुलिन्स का सेक्रेशन करता है, करेक्ट। तो Golgi apparatus play an important role in the prevention of destruction of cell. Cell के डिस्ट्रक्शन जब होता है, सेल जब डिस्ट्रक्ट या सेल का विनाश जब होता है तो उस समय इसका प्रिवेंशन करता है, ठीक है। This is this process, the destruction of cell is process is also called apoptosis and this is occur in the multi cellular organism. So ये जो आपने देखा, ये यहाँ पर एक्रोसोम का डायग्राम है, कैसे एक्रोसोम का फॉर्मेशन होता है और ये फंक्शन है। अगर लॉन्ग क्वेश्चन एग्जाम पेपर में पूछा जाता है तो इस पॉइंट को हमेशा नोट करें, फंक्शन जरूर पूछा जाएगा और फंक्शन भी आप नोट कर लेंगे। सो, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए पसंद आया हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको BSc से रिलेटेड टॉपिक चाहिए, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, धीरे-धीरे हम इस चैनल पर प्रोवाइड करने वाले हैं। सो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।